Welcome to world of technical, मैं Anjali Laxkar आज आपको वर्कशॉप कैलकुलेशन का महत्वपूर्ण टॉपिक अनुपात और समानुपात पढ़ाने जा रही हूँ, RATIO AND PROPORTIONAL। इससे पहले हमने सिंपल इंटरेस्ट, साधारण ब्याज वाला टॉपिक कंप्लीट किया था। आज हम पढ़ेंगे कि अनुपात क्या होता है, समानुपात क्या होता है और इससे किस प्रकार से क्वेश्चन बनते हैं। अनुपात, अनुपात RATIO कैसे निकालते हैं, क्या होता है RATIO. जैसे किसी संख्या को, जैसे दो बट्टे तीन है, इसको कैसे लिख सकते हैं, दो अनुपात तीन। ये साइन किसका होता है, अनुपात का। किसका होता है ये साइन, RATIO का। अब देखिए समानुपात, समानुपात में क्या होता है, जैसे यह है ए बट्टा बी बराबर में सी अपॉन डी, ऐसे लिखा हुआ। समानुपात का साइन क्या होता है, डबल डॉट। क्या होगा, डबल डॉट ऊपर और डबल डॉट नीचे। ये किसका साइन होता है, समानुपात का। अब इनको कैसे लिखते हैं, ए, इसको क्या लिख सकते हैं, ए अनुपात बी। इसको कैसे लिख सकते हैं, सी अपॉन डी। जैसे यहाँ क्या आ जाएगा, सी अनुपात डी। क्या आ जाएगा यहाँ पर, ए अनुपात बी, फिर समानुपात सी अनुपात डी। इस प्रकार से क्या निकालते हैं, समानुपात। और RATIO कैसे निकालते हैं, जैसे दो बट्टा तीन लिखा हुआ है तो इसको कैसे लिख सकते हैं, दो अनुपात तीन। अब ये देखते हैं आगे, वर्गानुपात क्या होता है, वर्गमूलानुपात क्या होता है। इससे पहले हम समझेंगे कि अनुलोम, अनुक्रमानुपाती और प्रतिलोम व्युत्क्रमानुपाती का मतलब क्या होता है। एक होता है डायरेक्ट PROPORTIONAL, डायरेक्ट PROPORTIONAL. जैसे ये है चाल, चाल बराबर क्या होता है, दूरी बट्टा समय। स्पीड बराबर क्या हो जाएगा, डिस्टेंस अपॉन टाइम। क्या होता है इसमें, जब चाल का मान बढ़ता है, जब चाल में वृद्धि होती है तब दूरी का मान भी क्या होता है, बढ़ता है। क्यों, अनुक्रमानुपाती में क्या होता है, इसके बराबर ये होना चाहिए और इसके बराबर में ये होना चाहिए, तब इसका मान बढ़ेगा तो ये भी बढ़ेगी, इसका मान घटेगा तो ये भी घटेगी। व्युत्क्रमानुपाती क्या होता है, इसी का एग्जाम्पल लेते हैं, चाल बराबर दूरी बट्टे में समय। क्या हो जाएगा, speed equal to distance upon time. क्या होता है इसमें, इसमें वृद्धि होगी तो ये क्या होगा, घटेगा। अगर चाल में वृद्धि होगी तो टाइम में क्या होगी, कमी, और टाइम में कमी होगी तो क्या होगा, समय में वृद्धि। ये एक दूसरे के क्या है, व्युत्क्रमानुपाती। इसी को बोलते हैं इनवर्सली PROPORTIONAL।
ये हो गया अनुलोम और इसको बोलते हैं प्रतिलोम। अब देखते हैं आगे वर्ग अनुपात, डुप्लीकेट RATIO किसे बोलते हैं, डुप्लीकेट RATIO कैसे निकालते हैं। जैसे कोई संख्या लेते हैं तीन बट्टे में चार, अगर इसका वर्ग अनुपात निकालने के लिए बोले तो क्या करना है, यहाँ पर इसका स्क्वायर, क्योंकि वर्ग का मतलब क्या है कि यहाँ पर क्या करना है, स्क्वायर। तो यहाँ स्क्वायर करेंगे कितना आएगा, तीन को कितनी बार मल्टीप्लाई करना है, दो बार। कैसे, तीन इंटू तीन, तो कितना हो जाएगा ये नौ। चार का स्क्वायर करना है मतलब चार को कितनी बार मल्टीप्लाई करना है, दो बार, तो कितना हो जाएगा सिक्सटीन। यहाँ कितना आ जाएगा सिक्सटीन। अब क्या बोल रहा है, वर्ग मूलानुपात। वर्ग मूलानुपात के लिए कैसे निकालते हैं, इसी संख्या को लेते हैं यहाँ पर नौ अपॉन सिक्सटीन। क्या करना है यहाँ पर, वर्ग बोल रहा है तो इसका क्या निकालना है, स्क्वायर। कैसे निकालते हैं, ये कब आता है, जब तीन को तीन से मल्टीप्लाई करते हैं, मतलब इनमें से एक संख्या बाहर निकालनी है, तो यहाँ कितना आ जाएगा तीन, यहाँ कितना है सिक्सटीन। ये कब आया, जब चार को चार से मल्टीप्लाई किए, तो क्या करना है, एक चार को बाहर निकालना है, तो यहाँ आ जाएगा थ्री अपॉन फोर। इस प्रकार से वर्ग मूलानुपात निकाल सकते हैं। अब देखते हैं घन अनुपात, ट्रिप्लिकेट RATIO कैसे निकालते हैं। जैसे इसमें स्क्वायर निकाले वैसे इसमें क्या निकालना है, क्यूब है। जैसे मान लेते हैं कोई संख्या दो बट्टा तीन, इसका क्या करेंगे, क्यूब है। क्यूब का मतलब क्या है, यहाँ पर नीचे वाली संख्या को भी तीन बार गुणा करना है और ऊपर वाली संख्या को भी क्या करना है, तीन बार गुणा। यहाँ दो को तीन बार गुणा करेंगे तो क्या आएंगे, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ बट्टे में क्या आ जाएंगे, तीन को कितनी बार मल्टीप्लाई करना है, तीन बार, कितना हो जाएगा सत्ताईस। इस प्रकार से घनानुपात निकाल सकते हैं। अब देखते हैं घन मूलानुपात, सब ट्रिप्लिकेट कैसे निकालते हैं, सब ट्रिप्लिकेट RATIO कैसे निकालते हैं। इसमें क्या होता है, जैसे कोई संख्या है आठ बट्टे में ट्वेंटी सेवन, कब आया है यहाँ पर आठ, जब दो को कितनी बार मल्टीप्लाई किए, क्योंकि दो का क्यूब कितना होता है आठ, यहाँ ये क्यूब किसका है, दो का। नीचे देखें तो ये किसका क्यूब होगा, तीन का, तो यहाँ कितना आ जाएगा दो बटे तीन। ये निकल गया घन मूलानुपात। अब निकालेंगे योगांतरानुपात। इसमें क्या दिख रहा है आगे, योग, तो पहले क्या होगा जोड़, फिर क्या होगा अंतर, फिर क्या होगा अनुपात। तो ये क्या है, कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो। इसको कैसे निकालते हैं, जैसे ए प्लस बी अपॉन में क्या है, ए माइनस बी। यहाँ भी ए, यहाँ बी है और यहाँ ए, यहाँ बी, मतलब ये वाला और ये वाला क्या होना चाहिए, समान। यहाँ बी का मान और ये बी का मान क्या होना चाहिए, समान। यहाँ प्लस होना चाहिए और यहाँ माइनस होना चाहिए। बराबर में जैसे कोई संख्या मान लेते दो बट्टे एक, इसको कैसे सोल्व करेंगे, पहले क्या है योग, तो ऊपर क्या करेंगे प्लस ए प्लस बी, नीचे वाली संख्या को भी प्लस करेंगे तो A plus A minus B, नीचे क्या आ जाएगा इनका अंतर, ये आ जाएगा ए प्लस बी माइनस, इसका क्या आएगा अंतर ए माइनस बी, ये संख्या यहाँ आ जाएगी, अंतर के लिए क्या लगाते हैं माइनस, बराबर में क्या हो जाएगा इनका भी क्या करना ऊपर प्लस दो प्लस एक, नीचे क्या हो जाएगा दो में से कितना माइनस करेंगे एक। इसके बाद देखिए तो b प्लस में है और b माइनस में है, एक प्लस से एक माइनस कट जाएगा। इसके बाद में क्या बचेगा, एक a यहाँ पर है और दूसरा a यहाँ पर है, तो कितना हो जाएगा टू ए, बट्टे में क्या आ जाएगा, ये क्या है माइनस का, अंदर जाके किस में चेंज हो जाएगा ये माइनस में, क्योंकि यहाँ प्लस माइनस क्या होता है माइनस, यहाँ क्या है माइनस, ये भी क्या है माइनस, माइनस माइनस किस में चेंज हो जाते हैं प्लस में, ये माइनस वाला इस प्लस वाले को काट देगा तो यहाँ क्या आ जाएगा टू बी, यहाँ कितना आ जाएगा two plus one three, two में से वन माइनस करेंगे तो कितना आएगा वन, यहाँ कितना हो जाएगा टू से two cancel, A upon B, क्या मान आ गया इसका, ए का मान आ गया तीन और बी का मान आ गया एक। इस प्रकार से योगांतरानुपात निकाल सकते हैं, कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो इस प्रकार से निकाल सकते हैं। अब देखते हैं कि अनुपात वाले क्वेश्चन कैसे बनते हैं। जैसे दे रखा है ए अनुपात बी बराबर दो बटा तीन, बी अपॉन सी बराबर कितना दे रखा है चार बटा पाँच। इस ऐसे क्वेश्चन में क्या करते हैं, यहाँ भी बी है और यहाँ पर भी बी है, इन दोनों का मान क्या है अलग अलग है, तो इनको सेम करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ तो कर देंगे चार से इंटू, क्योंकि यहाँ कितना है चार, और यहाँ कर देंगे तीन से इंटू, क्योंकि यहाँ कितना है तीन। जब ऊपर ही इंटू करेंगे तो क्या करना पड़ेगा, नीचे भी इंटू। इसमें क्या हो जाएगा, यहाँ कितना आएगा चार। क्या करते हैं अब यहाँ ए का मान कितना हो गया, अगर यहाँ से ए अनुपात बी अनुपात सी निकाले तो कितना हो जाएगा, ये दो को किससे करना है चार से, कितना हो जाएगा आठ।
अनुपात, यहाँ बी का मान समान है, यहाँ भी कितना आएगा बारह, यहाँ भी कितना आएगा बारह, तो यहाँ बी का मान कितना हो जाएगा बारह। सी के लिए निकाले तो क्या आएगा, पाँच को किससे मल्टीप्लाई करना है, तीन से, कितना आ जाएगा पंद्रह, यहाँ लिखना है पंद्रह। यह आ गया ए का मान आठ, बी का मान बारह और सी का मान कितना आ गया पंद्रह। अगर ये तो हो गई फर्स्ट मेथड, अगर सेकंड मेथड यूज करनी हो तो क्या करना पड़ेगा, ए अपॉन बी कितना था दो बट्टे तीन, बी अपॉन सी कितना था चार बट्टे पाँच। अब सेकंड मेथड क्या है, ए अनुपात बी अनुपात सी लिखना है। फिर क्या करना है, ए अनुपात क्या दे रखा है बी, तो यहाँ क्या करना है, ए के बराबर में दो दे रखा है अनुपात, ए का मान दो हो गया, अब बी का मान कितना है इसमें तीन है। यहाँ सी का मान कितना हो जाएगा, यहाँ कितना दे रखा है बी अपॉन सी चार, बी के नीचे बी की संख्या लिखेंगे और सी के नीचे सी की संख्या लिखेंगे। अब ये दो जगह खाली है इसमें, एक तो यहाँ पर और दूसरी यहाँ पर। क्या होता है इसमें, जो पड़ोस की संख्या है वो कौन बढ़ता है, पड़ोसी। तो इसका पड़ोसी कौन है ये, और इसका पड़ोसी कौन है ये, तो यहाँ कितना आ जाएगा तीन, यहाँ कितना आ जाएगा चार। कोई संख्या कटे तो उसको क्या करना है, पहले काटना है। जैसे अगर यहाँ पर दो है, यहाँ चार है, अगर यहाँ भी दो की मल्टीप्लाई की कोई संख्या आती तो उसको काटते पहले। अब यहाँ नहीं है सभी में तो क्या करेंगे इनको गुणा। ए का मान कितना आ गया, दो को किससे गुणा करना है चार से, तीन को किससे गुणा करना है चार से, कितना आ जाएगा ट्वेल्व। तीन को किससे गुणा करना है पाँच से, तो यहाँ कितना आ गया पंद्रह। इससे भी ये सेम मान आया, जैसे आठ बारह पंद्रह यहाँ आया था वैसे ही उसमें भी क्या है आठ बारह पंद्रह। इसका भी यूज कर सकते हैं और इसका भी यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जैसे दे रखा है टू ए बराबर थ्री बी बराबर फोर सी, अगर तीनों संख्या बराबर में दे रखी हो तो उसको कैसे सोल्व करते हैं। इसकी भी दो मेथड है, या तो पहले एलसीएम लेकर कर लो या फिर ऐसे कर सकते हैं। इसके लिए निकाल रहे तो क्या करेंगे, थ्री को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तब किसका मान आ जाएगा ए का, और बी के लिए निकालेंगे तो क्या करेंगे, ए को सी से मल्टीप्लाई करेंगे, किसका मान आ जाएगा बी का। अगर सी के लिए निकालेंगे तो क्या करेंगे ए इंटू बी, तो दो को किससे मल्टीप्लाई करेंगे तीन से, क्या आ जाएगा इसका सी का मान है। अब यहाँ से निकाले तो क्या आएगा ए अनुपात बी अनुपात सी। इसको छुपाएंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा थ्री इंटू फोर, कितना आ जाएगा थ्री इंटू फोर। अनुपात यहाँ करेंगे, इसको छुपाएंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, कितना आ जाएगा एट कितना आ जाएगा यहाँ से? दो इंटू चार, दो इंटू चार। अनुपात सी के लिए करेंगे तो क्या आ जाएगा? इसको छुपाएंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, तीन दूनी छः। यहाँ क्या लिखेंगे? दो इंटू तीन। अब क्या करना है इनको मल्टीप्लाई, तीन चौक बारह, दो को चार से करेंगे तो कितना आएगा? आठ, दो को तीन से करेंगे तो कितना आएगा? छः। अब ये क्या सभी दो की टेबल में आते हैं क्या? छः, आठ और बारह, तो इनको काट सकते हैं। ये कितनी बार कटेगा? तीन बार। ये कितनी बार कटेगा? चार बार। दो से इसको काटेंगे तो कितनी बार कटेगा ये? छः बार। इस प्रकार से ए, बी और सी का अनुपात निकल गया। ए का मान आ गया सिक्स, बी का मान आ गया फोर और सी का मान आ गया थ्री। सेकंड मेथड देखें अब तो कैसे निकालते हैं सेकंड मेथड से, जैसे टू ए बराबर थ्री बी बराबर फोर सी। कैसे करते हैं सेकंड मेथड से, क्या आएगा इसका एलसीएम। अब इन दोनों में ये इससे भी कटता है, दो को काट, चार को काट सकते हैं दो से, तो बड़ी संख्या कौन सी है? चार, तो चार के साथ में क्या लेंगे? तीन, तो एलसीएम कितना आ जाएगा इसमें? बारह। अगर ऐसे नहीं आ रहा समझ में तो इससे समझ सकते हैं। एलसीएम कैसे निकालते हैं, पहले छोटी वाली संख्या का क्या करते हैं, पहले छोटी वाली संख्या लेते हैं। यहाँ आ जाएगा टू, या फिर टू से करेंगे, यहाँ थ्री, फिर वन, फिर किससे करेंगे? थ्री से। लास्ट में क्या आना चाहिए सभी में? एक एक। यहाँ क्या आ रहा है? टू का, टू कितने टाइम में आ रहा है? दो बार में। और थ्री कितने बार में आ रहा है? एक बार में। इनको क्या करना है? मल्टीप्लाई, दो दूनी चार, चार तीन बारह, तो एलसीएम कितना आ गया? बारह। अब इसको काटेंगे कितना आ जाएगा? ए बट्टा एक का मान कितना आ जाएगा? छः। ऐसे ही बी का अनुपात निकालेंगे तो कितना आ जाएगा? तीन चौक बारह, यहाँ कितना आ जाएगा? चार। यहाँ काटेंगे इसको तो कितना आएगा ये अनुपात सी कितना आ जाएगा? तीन। इस प्रकार से एक तो हो गई ये मेथड और एक हो गई ये मेथड, इससे भी निकाल सकते हैं और इससे भी निकाल सकते हैं। क्या करेंगे इसमें, इसका निकालना हो तब इसको छुपाएंगे, इन दोनों को गुणा करेंगे। इसका निकालना हो तब इसको छुपाएंगे और इन दोनों को गुणा करेंगे। इसको निकालना हो तब इन दोनों को गुणा करेंगे। इस प्रकार से ए, बी और सी का मान आ जाएगा। इस वाले क्वेश्चन में क्या करेंगे, जो ये संख्या दे रखी है इनका क्या लेंगे? एलसीएम। एलसीएम लेकर क्या करेंगे, इनको काट देंगे, जिससे जो संख्या नीचे आएगी उसको कहाँ लिखना है? यहाँ पर।
अब देखते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन कैसे सोल्व होता है। यदि ए अनुपात बी बराबर दो अनुपात पाँच है और सी अनुपात बी बराबर तीन अनुपात चार है तो ए बी सी का मान ज्ञात कीजिए। अब इसमें देखो कॉमन क्या आ रहा है, कॉमन क्या आ रहा है इसमें बी, तो बी को कहाँ रखेंगे, बीच में। ए अनुपात बी अनुपात सी कितना दे रखा है, ए का मान दो, बी का मान पाँच, यहाँ रखेंगे दो अनुपात पाँच। फिर क्या दे रखा है, बी का मान क्या होगा इसमें, तीन होगा या चार होगा बी का मान। यहाँ बी किस कहाँ दे रखा है, बाद में, तो इसका मान भी कहाँ आएगा, बाद में, तो ये कितना है चार। सी कितना हो जाएगा इसमें तीन। अब पड़ोस वाली को कौन भरता है, पड़ोसी, तो यहाँ क्या हो जाएगा चार, यहाँ कितना है पाँच, तो यहाँ भी कितना हो जाएगा पाँच। अब क्या करते हैं इनको मल्टीप्लाई, अगर कटे संख्या तो क्या करते हैं काट देते, अगर नहीं कटे तो क्या करना है इंटू, तो कितना हो जाएगा दो को चार से मल्टीप्लाई किए तो आठ, पाँच को चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होगा बीस, पाँच को तीन से करेंगे तो कितना आएगा पंद्रह। क्या आ गया इसका अनुपात आठ, बीस और पंद्रह। ए बी सी का अनुपात क्या आ गया आठ, बीस और पंद्रह। राइट ऑप्शन हो जाएगा इसका फोर्थ। यदि ए अनुपात बी बराबर तीन अनुपात चार और ए अनुपात सी बराबर नौ अनुपात आठ है तो ए अनुपात बी अनुपात सी के बराबर क्या होगा। यहाँ भी किसका मान निकालना है, ए अनुपात बी अनुपात सी का। कैसे निकालेंगे यहाँ से ए अनुपात बी अनुपात सी, कॉमन क्या दे रखा है इसमें ए, तो ए को कहाँ रखेंगे बीच में, ए बी हो जाएगा और इधर क्या रख लेते हैं सी। एक का मान कितना दे रखा है फर्स्ट वाले में तीन और बी का मान चार, तो यहाँ हो जाएगा ए का मान तीन और बी का मान चार। अब आगे क्या दे रखा है, ए अनुपात सी का मान कितना है नौ अनुपात आठ, तो ए का मान हो जाएगा नौ और सी का मान कितना हो जाएगा आठ। यहाँ क्या करेंगे, पड़ोस वाली संख्या को कौन भरेगा पड़ोसी, तो यहाँ हो जाएगा नौ और यहाँ हो जाएगा तीन।
अब क्या इसमें कट सकती है कोई संख्या? तो तीन से ये एक बार कटेगा, ये तीन बार कटेगा और ये कितनी बार कटेगा? तीन बार। तो यहाँ कितना आ जाएगा? एक इंटू आठ कितना आएगा? आठ। तीन को तीन से करेंगे तो कितना आएगा? नौ। चार को तीन से करेंगे तो कितना आएगा? ट्वेल्व। इसका अनुपात कितना आ गया? आठ, नौ, बारह। लेकिन इसमें देखना है, यह यहाँ पर जो ये अनुपात है ये किस टाइप से आया है? सी अनुपात ए अनुपात बी। हमें किसमें चाहिए? ए अनुपात बी अनुपात सी में। तो क्या करेंगे? पहले ए का मान रखेंगे, फिर बी का मान रखेंगे, फिर सी का मान रखेंगे। ए का मान कितना है इसमें? नौ। बी का मान कितना है इसमें? बारह। सी का मान कितना है इसमें? आठ। तो यहाँ क्या हो जाएगा इसका अनुपात? नौ अनुपात बारह अनुपात आठ। क्या आ जाएगा इसका राइट ऑप्शन? सेकंड, नौ अनुपात बारह अनुपात आठ। अब दे रखा है ए अनुपात बी अनुपात सी। क्या दे रखा है? ए अनुपात बी अनुपात सी। क्या दे रखा है? ए अनुपात बी अनुपात सी। कितना दे रखा है? चार दो नौ। बी सी डी क्या दे रखा है? बी सी डी अट्ठाईस छत्तीस इक्कीस। यहाँ से बी का मान रखेंगे अट्ठाईस छत्तीस और डी का मान क्या है? इक्कीस। तो इसमें क्या करेंगे? पड़ोस वाली संख्या को कौन भरेगा? पड़ोसी। यहाँ भी क्या हो जाएगा? डी का मान नौ। अब इसको क्या करेंगे? सॉल्व। कोई सी संख्या कटे तो उसको क्या करना है? सबसे पहले काटना है, लेकिन इसमें नहीं कटेगी क्योंकि ये तो किसमें है? सम संख्या में, और ये किसमें है? विषम संख्या में। तो क्या करेंगे इसको मल्टीप्लाई, नौ को एक से किए तो कितना आया? नौ, नौ को दो से किए तो कितना आ जाएगा? एटीन। यहाँ किससे करना है? नौ को किससे करना है? छः से, तो कितना आ जाएगा? Fifty four. नौ को तीन से किए तो कितना आ जाएगा? Twenty seven. Twenty seven और फाइव कितना हो जाएगा? बत्तीस। अब इसका देखिए तो कैसे होगा ये? दो को आठ से किए तो सोलह, दो को दो से किए तो चार और एक कितना हो जाएगा? पाँच। चार को आठ से करेंगे तो कितना आएगा? आठ चौक बत्तीस। चार को किए तो कितना आएगा? चार दूनी आठ, आठ और तीन कितना हो जाएगा? ग्यारह। इस प्रकार से ए बी सी और डी का RATIO आ जाता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यदि ए अनुपात बी बराबर एक बटा दो अनुपात एक बटा तीन तथा बी बी अनुपात सी बराबर एक बटा चार अनुपात एक बटे सात है तो ए अनुपात बी अनुपात सी का अनुपात ज्ञात कीजिए। ऐसे क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे? क्या दे रखा है यहाँ पर? एक बटा दो अनुपात एक बटा तीन।
इसमें क्या करते हैं, एक बट्टा दो है, फिर अनुपात में क्या आएगा नीचे, तो एक बट्टा तीन। क्या करते हैं इसमें, जो फर्स्ट वाली संख्या होती है उसको किससे मल्टीप्लाई करते हैं, फोर्थ वाली संख्या से। मतलब क्या करेंगे, जो ऊपर हंस है उसको किससे डिवाइड करेंगे, नीचे वाले हर्ष से। और जो दूसरी संख्या है उसमें क्या करेंगे, नीचे वाले हर्ष से जो ऊपर वाली हंस वाली संख्या है उससे क्या करेंगे, गुणा। जैसे ऐसे याद रख सकते हैं इसको, वन वाली को फोर्थ से और सेकंड वाली को थर्ड से मल्टीप्लाई करते हैं, तो ये कितना हो जाएगा, एक इंटू कितना आएगा फोर्थ वाली में तीन, यहाँ कितना है टू इंटू वन। क्या करना है इसमें, नीचे वाली संख्या को ऊपर वाली संख्या से मल्टीप्लाई और सेकंड नंबर वाली को थर्ड वाली से। इसको ऐसे लिख सकते हैं तीन अनुपात दो, इसको ऐसे लिख सकते हैं तीन अनुपात दो। मतलब यहाँ क्या हो जाएगा, ए का मान कितना हो जाएगा तीन और बी का मान कितना हो जाएगा यहाँ से दो। अब इसको करेंगे आगे सोल्व, क्या आ जाएगा यहाँ से ए बी और क्या दे रखा है सी, इनका निकालना है हमें अनुपात। ये ए का मान कितना आ जाएगा तीन, या इसको ऐसे भी डायरेक्ट कर सकते हैं, तीन को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, जो ऊपर वाली संख्या होगी इधर, इसको किससे मल्टीप्लाई करेंगे, जो इधर वाली संख्या होगी, तो कितना आ जाएगा तीन अनुपात दो। अब यहाँ कितना है बी अनुपात सी, यहाँ कितना है एक बट्टा चार अनुपात एक बट्टे सात, सात को किससे मल्टीप्लाई करेंगे इससे, सात एकम सात, ये किसका मान है बी का। अब सी का मान कैसे निकालेंगे, इसको किससे मल्टीप्लाई करना है इससे, यहाँ कितना आ जाएगा चार। अब पड़ोस वाली संख्या को कौन भरेगा, पड़ोसी। अब इधर वाली पड़ोस, इधर वाली संख्या को कौन भरेगा, ये वाला पड़ोसी, तो यहाँ आ जाएगा, यहाँ कितना हो जाएगा ये दो चौक आठ, सात दूनी चौदह, सात तिया इक्कीस। ए बी और सी का मान कितना आ गया इक्कीस चौदह आठ, अनुपात में क्या मान आ गया इसका इक्कीस चौदह आठ। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि ए अनुपात बी बराबर एक बट्टे दो अनुपात तीन बट्टे में आठ, बी अनुपात सी बराबर एक बट्टे तीन अनुपात पाँच बट्टे नौ तथा सी अनुपात डी बराबर पाँच बट्टे छः अनुपात तीन बट्टे चार हो तो ए बी सी डी का अनुपात क्या होगा। यहाँ भी क्या निकालना है हमें अनुपात। क्या करेंगे सबसे पहले ए बी और सी डी, इनका क्या निकालना है हमें रेशो।
क्या करेंगे? इस वाली संख्या को इससे मल्टीप्लाई, इस वाली संख्या को इससे मल्टीप्लाई। आठ को एक से किए तो कितना आया? आठ। ऐसे तीन को दो से करेंगे तो कितना आएगा? छः। तीन को दो से करेंगे तो कितना आ जाएगा इसमें? छः। इसके बाद में क्या करेंगे? इसको इससे मल्टीप्लाई और इसको इससे मल्टीप्लाई, कितना आ जाएगा? नौ एकम नौ, तीन पंजे पंद्रह। यहाँ करेंगे सी और डी का तो कितना आ जाएगा? चार पंजे बीस। यहाँ कितना आ जाएगा? छः को किससे करना है? तीन से, कितना आ जाएगा? एटीन। इसके बाद में इसका पड़ोसी ये है तो यहाँ भी कितना आ जाएगा? सिक्स। इसका पड़ोसी भी कौन हो जाएगा? सिक्स। अब यहाँ कितना आएगा? नाइन, क्योंकि इसका पड़ोसी क्या है? नाइन। यहाँ कितना आ जाएगा? फिफ्टीन। इसके बाद में इसका पड़ोसी कौन है? ये, तो यहाँ कितना आ जाएगा? ट्वेंटी। यहाँ भी कितना आ जाएगा? ट्वेंटी। अब क्या करना है इसको? अगर ये कटे संख्या तो क्या करना है? काटना है, और नहीं कटे तो क्या करते हैं फिर? मल्टीप्लाई। यहाँ कौन कौन सी संख्या कट सकती है? ये कितनी बार कटेगा? नौ बार। ये कितनी बार कटेगा? दस बार। ये कितनी बार कटेगा? दस बार। ये कितनी बार कटेगा? दस बार। क्या और संख्या कट सकती है? नौ से क्या कट जाएगा? तीन बार। तीन तिया नौ, तीन दूनी छः, तीन तिया नौ। क्या क्या बचा है इसमें? आठ को किससे मल्टीप्लाई करेंगे? तीन से। कितना हो जाएगा? चौबीस। चौबीस को किससे करेंगे? दस से, तो कितना आएगा यहाँ पर? दो सौ चालीस। अनुपात कितना आ जाएगा? छः को तीन से किए तो कितना आएगा? अठारह। अठारह को एक दस से किए तो कितना हो जाएगा ये? एक सौ अस्सी। अनुपात दो को किससे करेंगे? पंद्रह से तीस, तीस को दस से किए तो कितना आएगा? तीन सौ। अनुपात फिर क्या करेंगे? छः को किससे करेंगे? पंद्रह से, कितना आएगा? नाइन्टी। नाइन्टी को फिर किससे करेंगे? तीन से, तो कितना हो जाएगा ये? दो सौ सत्तर। क्या अभी भी कट सकता है ये? जीरो से जीरो कैंसिल, जीरो से जीरो कैंसिल। सभी में क्या करना है? काटना। अगर सभी में वो संख्या मौजूद हो जो कटने कट सकती है तभी काटना है, वरना नहीं काटना। अब क्या सत्ताईस, तीस, अठारह और चौबीस भी कट सकता है तीन से। यहाँ कितना आ जाएगा? आठ। यहाँ कितना आ जाएगा ये? छः। यहाँ कितनी बार कटेगा ये? दस बार। यहाँ कितनी बार कटेगा ये? नौ बार। इसका जो ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी कितना आ गया इसमें? आठ, छः, दस, नौ। इस प्रकार से ऐसे क्वेश्चन सॉल्व होते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
थ्री ए बराबर फोर बी बराबर फाइव सी, तब क्या देखना है यहाँ पर ए बी सी का मान। तो क्या करते हैं इससे मैं थ्री ए बराबर फोर बी बराबर फाइव सी, क्या करेंगे इसमें सबसे पहले क्या लेते हैं एलसीएम। कितना आएगा यहाँ पर एलसीएम साठ, यहाँ भी कितना आएगा साठ। सभी में जो एलसीएम वाली संख्या रहती है उसको कहाँ लिखते हैं नीचे, तो ये संख्या कहाँ आ गई नीचे। अब क्या करते हैं इसमें ए अनुपात बी अनुपात सी, क्या करेंगे इसमें इससे इसको काटेंगे, कितनी बार कटेगा ये बीस बार, यहाँ ए का मान कितना आ गया बीस। इसको काटेंगे इससे तो कितनी बार कटेगा चार एकम चार, चार पंजे बीस। कितनी बार कटेगा ये पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस। क्या ये भी कट सकता है क्या? अब नहीं कट सकता, क्योंकि यहाँ आ रहा है बीस और यहाँ आ रहा है पंद्रह, यहाँ आ रहा है बारह, तो इसका डायरेक्ट मान क्या आ जाएगा बीस पंद्रह बारह। ये तो है फर्स्ट मेथड। अगर सेकंड मेथड से करना चाहे तो कैसे होगा ये, ये है फर्स्ट और ये है सेकंड। क्या हो जाएगा इसमें थ्री ए बराबर फोर बी बराबर फाइव सी। कैसे करते हैं सेकंड मेथड में इस वाले को छुपाना है क्योंकि इसका मान निकाल रहे हैं, ए का मान निकालेंगे तो ए वाले को छुपाना है, बी का मान निकालेंगे तो बी वाले को छुपाना है और सी का मान निकालेंगे तो सी वाले को छुपाना है। ए का छुपाए तो यहाँ कितना आएगा चार पंजे बीस, बी को छुपाए तो कितना हो जाएगा तीन पंजे पंद्रह, सी को छुपाएंगे तो तीन को किससे करना है चार से, कितना आ जाएगा ट्वेल्व। मतलब इसका ए का मान ये आ गया, बी का मान ये आ गया और सी का मान ये आ गया। इसके बाद यदि P बराबर थ्री क्यू बराबर फोर आर बराबर फाइव एस है तो P Q R S का मान ज्ञात कीजिए। ये भी किस प्रकार का क्वेश्चन है, जो पहले वाला क्वेश्चन किए है। क्या करेंगे इसमें टू पी बराबर थ्री क्यू बराबर फोर आर बराबर में फाइव एस। क्या करते हैं इसमें अगर एलसीएम लेना हो तो एलसीएम ले सकते हैं। पहले क्या करेंगे एलसीएम कितना आएगा इसका एलसीएम चार तीन बारह, बारह पंजे साठ, कितना आएगा साठ। इसको कहाँ रखना है संख्या के नीचे। अब क्या करते हैं इसमें P अनुपात Q अनुपात R अनुपात S, क्या करेंगे इसमें? दो से इसको काटेंगे, कितनी बार कटेगा ये? तीस बार। यहाँ काटेंगे इसको, कितनी बार कटेगा ये? बीस बार। इसको काटेंगे, कितनी बार कटेगा ये? चार एकम चार, चार पंजे बीस। या एस वाले को काटेंगे, पाँच, पाँच को किससे काटेंगे? साठ से, तो कितना आएगा यहाँ पर? पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस। कितना आ गया इसका मान? पी क्यू आर एस का मान कितना आ गया? तीस, बीस, पंद्रह, बारह। कितना आ गया? तीस, बीस, पंद्रह, बारह। अब इसको सेकंड मेथड से कैसे करेंगे? यह है फर्स्ट मेथड, अब करना है सेकंड मेथड से। क्या हो जाएगा? टू पी बराबर थ्री क्यू बराबर में फोर आर बराबर में फाइव एस। क्या करते हैं? जिसका निकालते हैं उसको छुपा देते हैं। पी क्यू अनुपात आर अनुपात एस। यहाँ इसको छुपाएंगे तो क्या आ जाएगा? तीन को किससे करेंगे? चार से। कितना आएगा? बारह। बारह को किससे करेंगे? पाँच से। कितना हो जाएगा यहाँ पर? साठ अनुपात। अब इसको छुपाएंगे कितना आएगा? चार पंजे बीस, बीस को दो से किए तो कितना आएगा? चालीस अनुपात। यहाँ इसको छुपाएंगे तो कितना आ जाएगा? तीन दूनी छः, छः पंजे तीस। एस का निकालेंगे तो कैसे आएगा? चार तीय बारह, बारह दूनी चौबीस। अब क्या करेंगे? इसको काटेंगे। यहाँ कितना आ जाएगा? तीस। यहाँ कितना आ जाएगा? बीस। यहाँ कितना आ जाएगा? पंद्रह। यहाँ आ जाएगा बारह। चाहे इस मेथड से करो चाहे इस मेथड से करो, हमेशा मान दोनों में समान आएगा। अब है question, x plus y x minus y बराबर तीन अनुपात दो है तो x square plus y square अनुपात x square minus y square क्या होगा? ऐसे क्वेश्चन किस में करते हैं? योगांतरानुपात से। क्यों? क्योंकि यहाँ क्या दे रखा है? X प्लस वाई और यहाँ क्या दे रखा है? X माइनस वाई। क्या इसको ऐसे लिख सकते हैं? X प्लस वाई बट्टे में x माइनस वाई बराबर तीन अनुपात को कैसे लिखेंगे? तीन अनुपात दो। अब क्या करेंगे? यहाँ से x और y का मान निकालेंगे। पहले क्या करेंगे? Plus x plus y minus, क्या करेंगे यहाँ पर? X plus y plus x minus y बट्टे में क्या करेंगे? X प्लस वाई माइनस, क्या करेंगे? माइनस। तो ये किस में हो जाएगा? माइनस में। यहाँ पहले से माइनस है, माइनस माइनस होके क्या हो जाएगा? प्लस बराबर। यहाँ क्या करेंगे? ऊपर प्लस, तीन और दो पाँच। यहाँ नीचे क्या करते हैं? माइनस, तो तीन में से दो गए तो कितना बचेगा? एक।
ऊपर क्या कट जाएगा, y से y कट जाएगा, यहाँ नीचे क्या कटेगा, x से x। क्यों कटा है ये, क्योंकि एक प्लस में है और दूसरा माइनस में है। यहाँ भी क्या है, एक, एक प्लस में और दूसरा माइनस में है, तो यहाँ ऊपर तो क्या बचेगा टू एक्स, नीचे क्या बचेगा टू वाई, बराबर में पाँच बटे एक। दो से दो कट गया, x का मान कितना आ गया पाँच, y का मान कितना आ गया एक। इनका मान कहाँ रखना है, x square plus Y square अनुपात x square minus Y square में क्या आ जाएगा यहाँ से x square plus Y square बट्टे में x square minus Y square. यहाँ से x का मान कितना रखेंगे पाँच, पाँच का क्या करना है यहाँ स्क्वायर, प्लस y का मान कितना है एक, एक का क्या करेंगे स्क्वायर। यहाँ भी क्या करना है पाँच का स्क्वायर माइनस क्या लगा हुआ है यहाँ माइनस, तो यहाँ भी क्या लगाना है माइनस। Y का मान कितना है एक, एक का क्या करेंगे स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर कितना होता है पच्चीस, पाँच को कितनी बार मल्टीप्लाई करना है दो बार, तो कितना हो जाएगा पच्चीस प्लस एक का स्क्वायर, यहाँ एक, यहाँ भी पच्चीस, यहाँ एक, इन दोनों को जोड़े कितना हो गया ये ट्वेंटी सिक्स। इन दोनों को इसमें से इसको माइनस करेंगे ट्वेंटी फोर, ये कितनी बार कट जाएगा वन टू, ये कितनी बार कटेगा थर्टीन टाइम, तो यहाँ इसका मान कितना आ गया थर्टीन अपॉन में ट्वेल्व। क्या करना है यहाँ से ये दे रखा है, इसको क्या लिख सकते हैं x upon x plus Y upon में x माइनस वाई, इसको ऐसे लिख सकते हैं, बराबर में ये अनुपात में दे रखा है, अनुपात वाले को ऐसे लिख सकते हैं तीन बटे में दो। क्या करना है यहाँ से x प्लस, यहाँ से x और y का मान निकालना है। x और y का मान निकालने के लिए क्या लगाएंगे यहाँ पे कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो। यहाँ से x और y का मान आ जाएगा, उसके बाद में जो यहाँ से मान निकलेंगे x और y के, उसको कहाँ रखना है इस वाले में। यहाँ से किसका मान आ जाएगा इसका, तो तेरह बटे बारह आंसर आ गए इसके। नेक्स्ट क्वेश्चन है ए अनुपात बी बराबर तीन अनुपात चार है तो seven A minus four B अनुपात eight A plus four B का मान ज्ञात करो। क्या करेंगे इसमें किसका मान दे रखा है ए का, इसमें भी किसका मान दे रखा है बी का, तो ये जो मान दे रखी है उसको कहाँ रखेंगे इस वाले में। कितना हो जाएगा seven A minus four B, अनुपात वाले को नीचे लिख सकते हैं, कितना आ जाएगा eight A plus four B.
यहाँ से क्या करेंगे, ए का मान रखेंगे, कितना आ जाएगा? सेवन इंटू ए का मान कितना है? तीन, माइनस फोर, कहाँ से आए ये? यहाँ से, इंटू में क्या करना है? फोर, बी का मान कितना है? फोर। यहाँ भी क्या करेंगे, ए का मान रखेंगे, कितना है? ए का मान तीन, प्लस फोर इंटू बी का मान कितना है वहां से? फोर। यहाँ आ जाएगा सात तीन इक्कीस, माइनस चार चौक सोलह, आठ को तीन से किए कितना आएगा? चौबीस, माइनस चार को चार से करे प्लस आएगा यहाँ पर, क्योंकि यहाँ क्या है? प्लस, चार को चार से किए तो कितना आएगा? सिक्सटीन। अब इक्कीस में से कितना माइनस करना है? सिक्सटीन, कितना बचेगा? पाँच। यहाँ क्या करना है इनको? प्लस, कितना हो जाएगा? चार और छः जीरो, दो और एक तीन, तीन और एक चार, कितना आ जाएगा इसका अनुपात? एक अनुपात आठ। इसी को क्या लिख सकते हैं? एक अनुपात आठ। इसका मान क्या आ जाएगा? एक अनुपात आठ। आज हम क्या पढ़े? अनुपात और समानुपात में क्या अंतर होता है और अनुपात और समानुपात कैसे निकालते हैं। आगे भी हम इसी तरह कंटिन्यू समानुपात और अनुपात के क्वेश्चन करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार।